हलो दोस्तों आप सोभी को मेरे इस यूटूब चैनल लेट्सक्रेक जपीसी पीसी में स्वागत है और आपको जैसे पता है मैं हूँ प्रेम और मैं आपके लिए एक खास न्यूजाज लेके आया हूँ जो आने वाले एक्जामस में बहुत सारे कोश्चेन इसमें से प्रेम कि किया और वहां पर जो एक 3.2 लोंग एर स्ट्रीफ कंस्ट्रक्शन किया गया है उसका नीरिक्चन किया और दोस्तों आगे देखते हैं क्या है इसका खास न्यूज तो हालेट्स में देखिए पूरबांचल एक्स्प्रेस लगवक 331 किलोमेटर लंबा है और यह ग्रेटर न किया जाते हैं तो देखते हैं यह 341 किलोमेटर लंबा शीक्स लेन रोड है जो इसको एक्सपर्डेंबल एट लेन किया जा सकता है और यह जोड़ता है चांदसराय विलेज लखनों से लेके हाईदेरिया विलेज गाजीपूर तक जो एनेच 31 पर अस्थी थे और दोस्तों इसके साथ इत वजस तो फंप्राइज है 3.2 किलोमेटर लोंग एर स्टिप तो अबता चलो कि इसके साथ भी एक एर स्ट्रीप बिल्ट एटेच किया गया है यानि एमर्जेंसी अगर कोई फाइटर प्लेन हो या कोई बीवान हो इसमें उतारा जा सकता है और यह बहुत ही अच्छा एक माना गया है आजकल की जमाने में जितने भी एर क्राप्टेंस को रोड में उतारने का जो यह मुहीम चला है तो यह मोधी सरकार की ताहते बहुत सारे डेप्लेमेंट इसके उपर किया जा रहा है इटी जी लोंगेस्ट एक्सप्रेस वे इंडिया और यह भारत का लंबा एक्सप्रेस वे हैं और दोस्तों इसके बाद देखते हैं सबसे पहले यह जो आजकल एक्सप्रेस वे में जो एरस्ट्रिप का जो डेबलमेंट हुआ है इससे पहले हो चुका है और यह इसी क्रम में ही एक इसका संक्लाने तो अर्षब सुल्तानपूर का प्राइमिनिस्टर एर मोधी जो है वो सी वन थर्टी हर्कुलस इंडियन एर फोर्स के फाइटर जेट से उतर के यहां पर आए और दोस्तों वहां टॉच अड़ गो आप्रेसन को अपने आखों के सामने देखा अब यह बताते चलू कि टॉच अड़ क्या होता है कि यहां पर थर्टी फाइटर प्लेंस आये और जेस्ट आके राइब किये वहां पर लेंड करन के बाद फिर से वहां पस अपने बेस पर लोड़ यह होता है आपका टॉच अड़ अपरेसन तो इससे यह क्या पता चलता है कि यहां का जो रोड है वो कितना मजबूत है और वह एमेर उतर परदेश एक्सप्रेस वे इंडर्स्टियल डेवलब्मेंट और यह दोस्तों 2007 में उतर परदेश कमेंट दर अब स्टाबिलिच किया गया था और दोस्तों यह एक्सप्रेस प्रोजेक्ट स्टेट में हो इसका निरिक्ष्ण वो और इसका प्रोजेक्ट जो वह चलाता है और दोस्तों इसका हेड़कोर्टर जो है प्रेयर्टन भगवन इन गौमती नगर लखनों में है और दोस्तों इससे पता चल गया होगा कि यह जो स्टेट में डिफेंट जो रोड है जो इस वे के अंडर राते हैं एक्सप्रेस वे बनाने के लिए यह यूपी आइडिये का संगाठन किया गया है नेक्स देखते हैं दुस्तों में थोड़ा डिटेलिंग क्या है इसमें पुर्भाणचल एक्सप्रेस पे जो है इसमें 22 फ्लाइवर है साथ रेलवे ब्रीज है साथ मेजर ब्रीज है 114 माइनर ब्रीज है 6 टोल पलाजा है 45 वेहिकुलर अंडर प्रास जू गाड़ी है जो लोकल गाड़ी है या जो लोकसाइकल या पैदर चलते हैं वह उनके लिए इस एक्सप्रेस लिए के नीचे यह एक शुर्म टाइप रोड होता है जिससे वह निकल सकते हैं दुस्तों उसके बाद देखते हैं जू एक्सप्रेस हुए है इसमें सी एंग स्टेशन लगे हुए इलेक्री रिचार्ट स्टेशन लगे हुए और दोस्तों साथी साथ इसमें डिफेंस कोरिडर जो है आग्राय बंदरलखंड एक्सपेस पर उसमें इसको जोड़ा रहा है दोस्तों इसको मेक्सिमूम स्पीड 120 पर आवर में यह इस रोड के उपर जा सकत यह बहुत समय लगता था आपको उतर पदेश से लेकर दिल्ली तक पहुंचने के लिए अभी यह बहुत ही आसानी से आप इसको रिच कर सकते हैं तो इसी तरह यह इंपोड़न्स और भी कियां हो जाता है कि अभी जैसे आपका चाइना के साथ हमारा जैसे एक सीचिशन बन हुआ है वार कस्ति बना हुआ है पाकिस्तन के साथ बना हुआ है तो इसमें जभी भी हम कोई अमर्जन्सी फाइटर जैट्स या पीमान को इसमें लेंड करा सकते हैं और यहां से हम एक एयर बेस के साफ़ इसको यूज कर सकते हैं ताकि आगे आने वाले दिनों में इसमें हम अपने विबानों को या फाइटर जेट को अपने सिमा को ले जाने में हमको सुविधा हो सके तो दोस्तों इसी तरह यह बहुत ही इस्टेजिकली हमारे लिए इंपोर्ड़न्ट से और साथ हमारे जो इकोनोमिक गतिविधियों को बढ़ा देने के लिए बहुत ही इंपोर् अगर आप इस चैनल में नए है तो जरू सी जरू इसको सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए हाँ और जो साइड में बेल आइकन है उसको दवान ना भूले ताकि जब भी मेरे दुरा कोई वीडियो बना जाएगा सबसे कहले आपके पास पहुंचे और आप इसका लावले अधिस अधिस्ट आप इस वीड़ेंग कीजिए लाइग छेचे काल जापके वीडियो डिए जरू इस चाहर अगलिविए लाइग इसक्षान है यहां थार इसक्षान प्सक्तिए डिए लाइग इसक्राइब कीजिए डो ए मैं झीज हाँ